आजकल बारिश बहुत हो रहा है मेगापिक्सल का बारिश इस साल कैमरा और मेगापिक्सल का इतना भर भर के बारिश हो रहा है ना कि फुरा कीचड कीचड हो गया महौल लिकिन एक अच्छी बात यह के एक्सपेरिमेंट सक्सेस्फुल हो रहा है कमपनीज का और मेरे पास जो ये वाला फोन है, इसमें 6 कैमरा थे, 5 पीछे और 1 आगे, और इसमें से 1 कैमरा 108 मेगा पिक्सल का है, और पता नी, 2020 में कमपनी क्या करें के साथ, वो सकता है कैमरा में फोन दे दे, हलो, हाँ, देवी प्रसाद है, और कौन देवी प्रसाद, तो मजा का बास स साइट में ये जो मेरे पास फोन है, ये है शाओमी का सीसी 9 प्रो, और ये अभी इंडिया में लॉंच नहीं बाए, और होफुली इंडिया में ये माई नोट 10 के नाम से लॉंच हो, तो ये वीडियो कुछ इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्यूंकि हम लोग रिव्यू करे इस फोन के पेंटा कामरा सेट अप को और पता करेंगी क्या 108 मेड़ पितल सच में वर्थ है, तो जादर टाइम बेस्टिंग करते हैं वीडियो को स्टार्टिंगे तो ये वाला जो वीडियो ये इस फोन का इंडेप्त रिव्यू नहीं है, ये कामरा का इंडेप्त रिव्य तो अगर आज से 5 साल पहले वाला कोई भी फोन देखे तो इसमें धंग का प्राइमरी कामरा भी नहीं होता था और सेलफी कामरा अच्छा होना तो बहुत दूर का बात था, लेकिन अब आपको एक फोन में 6 कामरा देखने मिलता है, तो दीरे-दीरे उंगली खतम हो है इस वाले फोन का तो चलो टागी जैसा कि आप लोग को बताया इसका में सेंसर जो है यह 108 मेंगा पिक्सल का है लेकिन इसके ऊपर जो है यह 2x टेली फोटो और यह 5x टेली फोटो और उसके नीचे है यह अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और यह माक्रो लेंस जो है चोट टेली फोटो लेंस के बारे में और इसमें 2x और 5x दो टेली फोटो लेंस है तो यह इसके में सेंसर से नॉर्मल फोटो फिर टेली फोटो लेंस से 2x टेली फोटो और फिर 5x टेली फोटो लेंस से 5x टेली फोटो लेंस तो आप्चली में जो यह टेली फोटो लेंस है यह फोटो लेने का अच्छा काम आएगा लेकिन दिल्ली में इतना ही थंडा है कि पाड़ पे जाने का जरुवत ही नहीं पड़ा था हम लोग यहीं ले ले लेते हैं अपने बैक्राउंड में 5x telephoto है उसका साइज है 4M वी कम का साइज इतना कम इसलिए है क्योंकि उसका जो सेंसर है वो बस 5 Megapixel का है वो ओप्टिकल जूम ही डिजिल जूम नहीं है लेकिन उसका सेंसर का पावर थोड़ा कम है लेकिन नॉर्मल और 2x telephoto जै वो काफी अच्छा क्वालिटी है तो अगर आपका अभी भी मन नहीं भार रहा है 5x telephoto से तो इसमें है 50x telephoto जूम यह 5x telephoto और 50x इस वाले फोन में शौमी वालोंने काफी अच्छा काम किया है 50x को स्टेबल रखने के लिए वैसे इसका कुछ काम माम है नहीं तो इसके सबसे नीचे में छोटा सा बच्चा सा सबसे चोटा भाई जो है वह है 2MP का मैक्रो लेंस वैसे यह उतना कुछ खास नहीं लेकिन तब एक बार देख लियता है तो इस वाल का जो टेक्च्चर है वह काफी अच्छा है और इस वाल का भी तो यह दोनों फोटो जेक बार मैक्रो मोड में लेकर देखते हैं कितना अच्छा क्यूंकि 2MP का कैमरा है तो वैसे कुछ क्वालिटी वाइस तो मेरे कुछ बिल्कुल भी इंप्रेसिव नहीं लगा एक चीज यह नहीं रहने से अच्छा है कि एक एक एक्स्टा कैमरा है इसमें और फोटो लेने टाइम यह छुप भी जाता है तो अब नेक्स्ट कामरा पर जो कि मेरा परसाल फेवरेट और यह यह वाला कामरा जो नीचे में एक तब बड़ा सा अलग सा कैमरा दिख रहा है और यह मेरा परसाल फेवरेट इसलिए है क्यूंकि इसका जो सेंसर है 20 Megapixel का है बांकि कोई सा फून में 20 Megapixel का वाइड अगल कामरा नहीं है इस रेंज में और iPhone में 12MP की camera आता है और वांकि कोई साभी फोन ए उस में 8MP की wide angle camera आता है बहुत सारे फोन का primary camera तो बहुत ही जाधा अच्छा होता है लेकिन secondary camera डिसपोईट कर देता इस wide-angle camera से भी बहुत सारे फोटो ज लेते हैं और क्योंकि यह ultra wide है जब भी आप photos लेंगे इससे, आपके उंगली का cameo इसमें आना ही आना है, तो आपको extra careful रहना पड़ेगा ultra wide angle camera से photo लेते टाइप, थोड़ा कम light में wide angle का performance उतना अच्छा नहीं है, लेकिन अगर normal अच्छा light है तो यह बहुत जादे ही अच्छा photos लेता है कि 108 megapixel का camera मार्केट ने पूरा भगदड मचा हुआ है, इंडिया में आया भी नहीं है, लोग चाइना से खरीद के इसको ला रहे है, और मेरे हाथ में आया है यह तो अब हम लोग छेक करते हैं कि 108 megapixel सच में कितना अच्छा है इसका, तो इस वाल का photo लेते हैं और देखते है कि इसका texture कितना अच्छा आता है, यह वाला जो line है, यह सब line दिख रहा है, इसमें दिख रहा है, यह सब line है यह भी एकदब अच्छे से capture हुआ है और इतने दूर से भी यह सब line बहुत ही जादा अच्छे से capture किया है, तो यह एक बहुत ही अच्छे quality का photo है तो इसका 108 megapixel व वाकई में यह बड़ा अच्छा वड़ लग रहा है, वाकई में काफी अच्छा है, जो यह 108 megapixel का hype है और इसका जो price point है around 30-35,000 का around, तो उस हिसाब से यह camera का जो पांचो set up है, यह काफी अच्छा है, 108 megapixel हाँ मेरे को लग रहा है कुछ तो अभी यह पूरा finish नहीं है, कुछ काफी अच्छा है, और रात भी काफी अच्छा डीटेल सी यह capture कर ले रहा था, लेकिन night mode में आपको फोटो लेते time अपना हाथ को steady रखना पड़ेगा, और यह process होने में कम से कम नहीं, तो 3-4 second लेता है, तो वो थोड़ा time taking हो जाता है, पर awkward situation आपको फोटो लेने का मना है, तो वो उसको जादे ही awkward हो जाता है, कि कि आपको ऐसे 3-4 second तक अगर किसी के तरहा पॉइंट करके रखेंगे camera, तो उसको अजीव awkward सा लग जाएगा, लेकिन night mode में यह थोड़ा सा important भी है, क्योंकि camera को बहुत कम light मिलता है, और उसको थोड़ा जादा light लेने के लिए, थोड तो selfie में details तो है, मेरे दाड़ी का सारा बाल दिख रहा है, जो कि उतने है नहीं तब भी दिख रहा है, और बाल में भी काफी अच्छा clarity आ रहा है, तो इसका selfie camera तो अच्छा ही कोई बात ही न, आजकल सारे phone में selfie camera बच्छा आते हैं, लेकिन अभी भी एक बहुत important tease भचा है, तो photo photo तो बहुत हो गया, लेकिन आब आते हैं इसके video mode पर है, और video है, तो obvious ही बात है कि इस phone का video अच्छा ही होगा, लेकिन इसका stabilization भी एक बार check कर लेता है, तो इसका stabilization मेरे को best तो नहीं लगा, लेकिन ठीक ठाक है, और slow motion ये 960 fps पर बोलता तो है ले रहा है, लेकिन ये 960 fps तो 720p में लेता है, जो कि मेरे को बहुत ज़ादे ही फालतू लगा, लेकिन 120 fps अच्छा है, quality भी इसका अच्छा है, 1000 80p पर ले लेता है, इसमें एक और feature है, shoot vlog करके, और ये मेरे को सच बहुत ही interesting और बहुत ही नया चीज लगा किसी भी फोन में देखने में, तो एक बा होता क्या है, तो इसमें लिखा है, you can shoot vlogs only in the landscape mode, चलो ठीक है, माल लिए, तो व्लाग मोड में एक चीज नोटीस किया, कि ये छोटा-छोटा चार क्लिप shoot करने के लिए बोलता है, और वो अपने आप मर्श करके, एक cinematic sequence बना देता है, तो एक क्लिप अभी shoot कर लिए, दूसरा क्लिप shoot करते हैं, लोग इस पर हो सकता, व्लाग shoot भी ना करें, लेकिन company लोग notice कर रही है, कि ये सब चीज प्रोग्रेस कर रहा है, मेरे को ये बहुत ही जादा अच्छा लगा, तो overall अगर इस फोन के camera का performance देके, तो काफी अच्छा है, मेरे को पास 2-3 चीज से problem है, तो सबसे पहले तो 5x telephoto का quality उतना अच्छा नहीं है, दूसरा चीज है कि इसका macro lens का कोई use नहीं है, और use इसलिए नहीं है कि macro lens का quality कुछ खास नहीं है, अगर quality अच्छा होगा तो लोग macro photography करते हैं और इससे भी करेंगे, और तीसरा चीज ये उस case में ये phone बहुत ही अच्छा है और अपने price के लिए worth it है, उसमें कोई दो राया नहीं है कि आप ले सकते हैं या नहीं भी ले सकते हैं आपको डिबागर आपको camera चाहिए तो ये phone बहुत ही अच्छा है इस price range में, तो इतना इता है इस वाले वीडियो के लिए अगर देना और share करतेना उन लोग से जिनको camera और photography और ये सब चीज में interest है और I will see you in the next वीडियो, इस ओले वीडियो का like एम रखते 100 likes क्योंकि मेरों को पता आप लोग कर देंगे, और बाई